हेलो क्रिकेट लवर्स कैसे आप सब ऑस्टेलिया वर्सिस इंगलेंड काफी बहतरीन सीरीज चल रही है ऑस्टेलिया वन सैडिड लिए सीरीज जीता हुआ आ रहा है और पिछले मैच इंगलेंड ने अच्छी फाइट करी और फिफ्ट टेस्ट मैच में हम एक्सपेक्ट करते इंगलेंड और अच्छी फाइट देते हुए नजर आएगा उस्टेलिया वर्सिस इंगलेंड फिफ्ट टेस्ट से जुड़ी सारी जानकारी आपको इस वीडियो में दी जाएगी कि पिछ रिपोर्ट क्या रहने वाली है किस खिलाड़ी की होगी एंट्री और क्या कहता है यहां का रिकॉर्ड तो सबसे पहले मुकाबला हो कह रहा है बैलरी वी ओवल नाम का स्टेडियम है जो की काफी शांदार है और यहां पर यह मैच भी काफी अच्छा होने के असर तो यहां के रिकॉर्ड क्या कहते हैं तो यहां के रिकॉर्ड कहते हैं तो यहां के रिकॉर् प्रूफ चीते तो पहले बल्लेवाजी का फैसर लीजिए इसका एक और आपको प्रूफ दिखाता हूं मैं कि इस ग्राउंड की एवरेज क्या कहती है यहाँ पर फर्स्ट इनिंग का एवरेज फोर्थ इनिंग का एवरेज स्कोर दो सो साथ यानि कि आप धैसो के करीब ही रहेगी हाँ पर सकोर सेकेंड इनिंग में भी और फॉर्थ इनिंग में भी उसके अलावा यहाँ पर ओस्टियर ने लास्ट तैन मैचेज में से चे जीते हैं और दो ड्रॉवे और एक साथ अफरी वाली है तो ऐसा करिए आप टोस जीते और पहले बले बाजी करिए अगर उसमें तो सेकंड इनिंग में आपको अच्छा करना पड़ेगा नहीं तो अगर आप थर्ड इनिंग और फोर्थ इनिंग पर डिपेंट करोगे ना तो बहुत ज्यादा मुसिबत होने वाली है यहां पर इंगलैंड की टीम को खास दोर पर क्योंकि ऑस्ट्रेला टीम बहुत ही भैतेंड कर रही है अगर ऑस्ट्रेला टीम टॉस हारती भी आना तो भी वह अच्छा कवर अप कर सकते हैं ऐसा मुझे यकीन है इसके अलावा अब बात करते हैं कि यहां पर क्या दोनों ही टीमों का कॉम्बिनेशन होने वाला है अगर बात करें यहां पर ऑस्ट्रेला की तो जो ओपनर्स हैं वह सकते हैं मारकरस हेरिस और उस्मान ख्वाजा और सेंज्टिय लगाने के बाद उनको COVID हो गया था उसके बाद भारोत नहीं तो क्वाजा को नहीं मिलती जगा है इसके अलावा ग्रीन खेलेंगे, ग्रीन के बाद के लिए केरी खेलेंगे, काफी अच्छे हैं पर लिए बलेबाज इतनी अच्छी नहीं कर पाईए बहुत ज़्यादा चेंज्जिस करने, कोशिश करने, देखते हैं इस मैट में क्या चेंज करेंगे तो क्रॉली ने तो काफी अच्छी इनिंग खेली थी पिछले मैच में तो इसमें वो तो खेलेंगे, खेलेंगे हमीद बिल्कुल डिसपॉइंट कर रहे हैं, उनको कम से कम आठ हीनिंग मिल चुके हैं, कुछ नहीं कर पाए वो और एक भी आदश्य तक नहीं है उनका, तो काफी हैं डिसपॉइंटिंग कर रहे हैं, तो हमीद तो मेरे साब से इस मैच में नहीं खेलेंगे आपको रूट दिखेंगे, रूट के बाद आपको दिख सकते हैं, बेख स्टो मेरस्टो बाद आपको स्टाक सकते हैं, इनको खेला जाएगा, धैन आपके बटलर भी अच्छी फोम में नहीं नहीं है, रोटलर ने खेलती हैं घजा सैम बिलिंग, भी तैस्टा मचों ब 38 मे बात करें तो यहां के पीछ बिल्कुल फ्लैट स्टार्टिंग वो फ्लैट रहने वाली है और स्लो पिछ रहने वाली है जितना आप एक्सपैट करोगे उतनी तेज नियागी बोल थोड़ा रुक कर आ सकती है और यहां पर जैसे फिर फिर फटने लग जाएगी और यहां पर आपको मदद मिलने लगेगी और यहां पर आप बात करते है वैधर रिपोर्ट क्या रहे है का तो वैधर कहा रहा है कि फिर्स्ट डे थंडर स्टॉम का भी है और बारिश आने की आसार है पहले दिन में बाकी कोई दिक्कत नहीं है पार्टलिक लाउड ही होते रहेंगे पर अच्छा लगाओगा अगर अच्छा लगे तो इसको लाइक शेर सब्सक्राइब जरू करेगा मिलते हैं नेक्स्ट टूडियो में क्रिकेट से जुड़ी अपडेट के साथ